हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्रांजल और आप देख रहे हैं polygon box. आज की वीडियो में हम शुरुआत कर रहे हैं मॉडिफायर्स। मॉडिफायर्स हमें नॉन डिस्ट्रक्टिव वर्कफ्लो का ऑप्शन देते हैं और ये हमें प्रॉपर्टीज़ विंडो में रिंच जैसा आइकन है वहाँ पे मिलता है और हमें केवल जनरेटेड में ये सारे ऑप्शंस देखने हैं। इनमें से जो काम के हैं हम उन्हीं को देखेंगे, बाकी जो हैं वो 3D modelling में उतना इस्तेमाल नहीं होते हैं, उनको हम नहीं देखेंगे। अरे मॉडिफायर, इसकी मदद से हम किसी ऑब्जेक्ट को कई बार डुप्लीकेट कर सकते हैं। जैसे मॉडिफायर में जाएंगे, ऐड मॉडिफायर, जनरेट अरे। अब वो ऑब्जेक्ट सामने डुप्लीकेट हुआ है, हम इसके नंबर को बढ़ा सकते हैं। इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसकी एक्सिस चेंज कर सकते हैं। इसमें एक और ऑप्शन है ऑब्जेक्ट ऑफसेट, इससे हम ऑब्जेक्ट की रोटेशन पे भी काम कर सकते हैं। जैसे अभी हम एक ऑब्जेक्ट ऐड करते हैं। अब इस मॉडिफायर में हम ऑब्जेक्ट ऑफसेट को ऑन करेंगे और प्लेन को चुनेंगे। अब उस प्लेन को रोटेट करने से हम इसके ऑफसेट को चेंज कर सकते हैं। मॉडिफायर में आएंगे, नंबर बढ़ाएंगे। उस प्लेन की रोटेशन की वजह से ये भी रोटेट हो रहे हैं। मॉडिफायर्स को यूज़ करने में एक चीज़ और ज़रूरी है, किसी ऑब्जेक्ट का ओरिजिन पॉइंट। जब मॉडिफायर ऐड होता है तो ऑब्जेक्ट के ओरिजिन पॉइंट के हिसाब से ऐड होता है, तो उस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। हम मॉडिफायर को हाइड भी कर सकते हैं, उसको एक नाम दे सकते हैं और उसकी इंफॉर्मेशन को भी हाइड कर सकते हैं। अरे मॉडिफायर में और भी चीज़ें हैं पर उतना काम की नहीं है, ज़रूरी चीज़ें हमने देख ली हैं। अभी एक और चीज़ छूट रही थी कि मॉडिफायर में जो इन्फॉर्मेशन बनी है ये वर्चुअल है, अभी ये क्रिएट नहीं हुई है। तो इसे जियोमेट्री में बदलने के लिए हमें मॉडिफायर अप्लाई करना होगा, जो हम यहाँ से कर सकते हैं। और ये हम केवल ऑब्जेक्ट मोड में कर सकते हैं, एडिट मोड में नहीं। तो ऑब्जेक्ट मोड में आएंगे और मॉडिफायर अप्लाई करेंगे। अब जो ये जियोमेट्री बनी है हम इसे एडिट मोड में जा करके इस पर काम कर सकते हैं।
जब तक हम मॉडिफायर अप्लाई नहीं करेंगे, इनको हम सिलेक्ट नहीं कर सकते। Mirror Modifier, इसकी मदद से हम किसी ऑब्जेक्ट को मिरर कर सकते हैं और इसमें ओरिजिन पॉइंट बहुत ज़रूरी है। अगर ओरिजिन पॉइंट यहाँ पर होगा तो ऑब्जेक्ट यहाँ से मिरर होगा और अगर ओरिजिन पॉइंट सेंटर पे होगा तो वहाँ से मिरर होगा। तो Mirror Modifier ऐड करते हैं, प्रॉपर्टीज़, रिंच जैसा icon, add modifier, generate mirror. अब जो Mirror Modifier ऐड हुआ है वो ऑब्जेक्ट के ओरिजिन पॉइंट के हिसाब से हुआ है, हम इसे बदल सकते हैं। Object set origin, origin to geometry. अब वो उस सेंटर पॉइंट से मिरर हुआ है। हम एक्स, वाई और जेड तीनों पे मिरर कर सकते हैं। हम एक्स एक्सिस पे देखेंगे और इसका जो ओरिजिन पॉइंट है हम इसे बदलेंगे एडिट मोड में जाके। अब ओरिजिन पॉइंट बिल्कुल सेंटर पे है और ऑब्जेक्ट उसके अराउंड मिरर हुआ है। Mirror Modifier का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब कोई ऑब्जेक्ट बिल्कुल सिमेट्रिकल हो, जैसे कि ये कार। कार का इस साइड वाला हिस्सा इस साइड से बिल्कुल मैच करता है, तो इसमें Mirror Modifier लगा सकते हैं और इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। अब जो ये कार है आधी ही बनी है, पूरी नहीं बनी है, तो इसके बाद हम Mirror Modifier अप्लाई करेंगे। उसका आधा हिस्सा बन जाएगा, लेकिन इसके बीच में एक लाइन खिंच गई है। उसको ठीक करने के लिए Mirror Modifier में क्लिपिंग पर क्लिक करेंगे, एडिट मोड में जाएंगे, सारी इंफॉर्मेशन सिलेक्ट करेंगे और इसको इस तरफ ले जाएंगे। क्लिपिंग से ये जो बीच की इंफॉर्मेशन है वो जुड़ जाती है। अब हम जो भी काम करेंगे वो इस साइड करेंगे, बाकी चीज़ें उस साइड अपने आप बन जाएगी। जब भी हम मॉडिफायर पे काम करते हैं उसमें जो ज्योमेट्री बनती है वो वर्चुअल होती है, अभी रियल नहीं बनी होती। जैसे हम इसे सिलेक्ट कर सकते हैं, इसे नहीं, तो उसे भी रियल ज्योमेट्री बनाने के लिए हमें मॉडिफायर अप्लाई करना पड़ता है, जो हम यहाँ से कर सकते हैं। और मॉडिफायर ऑब्जेक्ट मोड में अप्लाई होता है, एडिट मोड में नहीं, तो ऑब्जेक्ट मोड में जाएंगे, मॉडिफायर अप्लाई करेंगे, फिर एडिट मोड में जाएंगे। अब हम नई ज्योमेट्री पे काम कर सकते हैं, लेकिन अब हम जो इस तरफ काम करेंगे वो इस तरफ नहीं होगा, उसके लिए मॉडिफायर चाहिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर मेरी videos तुम्हें पसंद आती हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching my videos.